Dosto Aaj Ki Is Video में हम बात करेंगे बिहार बोर्ड से जो भी छात्र छात्राओं ने मैट्रिक इंटर पास किए हैं साल 2022 में और उन्होंने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया था, तो उनके साथ एक बहुत बड़ी समस्या आ रही है। लगभग वे स्टूडेंट का ये कमेंट आ रहे हैं कि मेरा जो कैटेगरी है वो मिसमैच आ रहा है। देखिए, अगर आपके साथ भी इस प्रकार कैटेगरी मिसमैच आ रहा है तो इसको कैसे ठीक करना है जिसकी कंप्लीट सॉल्यूशन देंगे, और जब तक आप इसको ठीक नहीं करेंगे तो आगे की कोई प्रक्रिया आपका नहीं किया जाएगा, नहीं आपका ये आईडी पासवर्ड आएगा, फिर नहीं आपका इसका जो सारा बैंक का डिटेल वेरीफाई होता है, ये सब कुछ नहीं होगा। तो आपको इनको सुधार करा लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके लिए मेगासॉफ्ट के पोर्टल पर एक नई लिंक भी आ चुकी है कि जो भी छात्र छात्राओं का कैटेगरी मिसमैच है वो आप सुधार करा पाएंगे। कैसे चेक करेंगे कि आपका जो कैटेगरी है वो सही है या नहीं है, जिसकी भी जानकारी देंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक अवश्य करें, साथ ही चैनल को Subscribe Kare ताकि आने वाली सारी अपडेट की जो भी जानकारी है आपको मिल पाएगी। यहाँ पर इन चीज़ों को सभी स्टूडेंट को एक बार चेक जरूर कर लेना चाहिए। अगर कहीं भी अगर आपको मिसमैच होता तो फिर आपका पैसा जो है आपके खाते में नहीं मिल पाएगा। चेक कैसे करना है वो जानकारी समझने के लिए आपको आना होगा हमारे official website online update S T M dot in पे, और यहाँ पर टेंथ वाला का लिंक मिलेगा और यहाँ पर ट्वेल्थ वाला का लिंक मिलेगा। तो आप अपने सामने क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने डिटेल आर्टिकल आ जाएगा। डायरेक्ट आपको नीचे आना है, इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन मिलेगा जहां पर एक ऑप्शन मिलता है चेक एप्लीकेशन स्टेटस, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको कुछ करना है नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको आपको यहाँ पर डालना है और एक ऑप्शन सर्च का मिलता है जिस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार आपका सारा डिटेल आएगा, जिसमें आपका नाम, आपके पिताजी का नाम और आपका जो भी नाम बैंक पे है उसकी भी जानकारी मिलेगी। और यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन बेनिफिशरी स्टेटस का मिलता है जिसमें आपके सारे डिटेल वेरीफाई होनी चाहिए। लेकिन सारा डिटेल आपका वेरीफाई होने के बावजूद भी नीचे देखेंगे एक नया ऑप्शन आ चुका होगा कैटेगरी मिसमैच का। जरूरी नहीं है कि ये ऑप्शन सभी को आ रहा होगा, जिनका अगर इस प्रकार आ रहा है कैटेगरी मिसमैच तो रीजन ये है कि आपने जो कैटेगरी मिसमैच इसलिए हो रहा है क्योंकि शुरुआत में जब फॉर्म फिल हो रहा था उस समय कैटेगरी आपसे सर्टिफिकेट नहीं मांगी जा रही थी, लेकिन बाद में इसे अपडेट करके बहुत सारे स्टूडेंट्स से कैटेगरी सर्टिफिकेट मांगा गया था। तो जिनका भी कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर अपलोड नहीं हुआ, हुआ होगा और इनको लगा होगा कि कहीं ना कहीं आपका कैटेगरी जो है इनको वेरीफाई करने में समस्या हो रही होगी, तो ये आपका कैटेगरी मिसमैच का जो ऑप्शन है आपके साथ ला दिया होगा। तो इस केस में आपको कैसे इसको सही करना है वो आप समझिए। इसके लिए सिंपली नीचे आना है, ऑफिशियल Website का लिंक मिलेगा जिस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर रिडायरेक्ट करेगा और यहाँ पर देखेंगे एक नया ऑप्शन आपको मिल जाएगा, click here to upload caste certificate for update category, यानी वैसे कैंडिडेट जिनका कैटेगरी मिसमैच का ऑप्शन आ रहा है वैसे छात्रों को यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा जहाँ पर बोला जा रहा है कि सपोर्टिंग जो डॉक्यूमेंट है, जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है उसको अपलोड करना होगा, जिसके लिए आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है उस रजिस्ट्रेशन नंबर को डालेंगे, जो मोबाइल नंबर आपने फॉर्म फिल करते समय दिया था उसको डालेंगे और वेरीफाई वाले पे क्लिक करेंगे। अब आपके जो भी नंबर है उस पर एक ओटीपी गया होगा, ओटीपी को डालेंगे और एक ऑप्शन मिलता है मोबाइल ओटीपी वेरीफाई का, जिस पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा जहां पर आपका जो भी कास्ट सर्टिफिकेट होगा उसको पीडीएफ फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है और जो भी कास्ट आपका होगा इस पर क्लिक करके अपना कास्ट को चुनना है और एक ऑप्शन नीचे में मिलता है अपलोड का, जिस पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका जो सर्टिफिकेट है इनके पोर्टल पर अपलोड हो जाएगा, ओके वाले पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोबारा से फिर से आपको इसका एप्लीकेशन का स्टेटस देखना है। इस Website पे आएंगे, फिर एप्लीकेशन स्टेटस वाले पे क्लिक करेंगे और अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका है उसको आप यहाँ पर फिल करके सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपका जो ये कैटेगरी मिसमैच का ऑप्शन आएगा वो आपका जो है एक से दो दिनों में ये हट जाएगा। फिर आपका जो आईडी पासवर्ड है वो आपको भेज दिया जाएगा और यहाँ पर देखेंगे last date of verify bank account detail आ जाएगा, जिसमें आपको डेट एक मेंशन हो जाएगी कि आप अपना जो डिटेल है इस डेट तक आप इसको वेरीफाई कर ले ताकि आपका सारा डिटेल सही हो तो हम आपको पैसा भेज सके। इसके रिगार्डिंग हमने video बनाया है कि बैंक अकाउंट को कैसे वेरीफाई किया जाता है, वो video आपको बगल में मिल रहा होगा, क्लिक करके जाइए देखिए। फिर भी इसके अलावा किसी भी प्रकार की आपको और भी समस्या हो रही है स्कॉलरशिप के लाभ लेने में तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट के रिगार्डिंग जो भी डिटेल video होगा वो हम आपको उपलब्ध करा देने का। अभी तक आपने हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से नहीं ज्वाइन करा है तो जाकर आप लोग टेलीग्राम चैनल से अवश्य जुड़े, जहां पर आने वाले सारी अपडेट उपलब्ध कराई जाती है। यहां पर आपको लिंक है और साथ ही आप व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।